आर्ट्स विषय वालों के छत्तीसगढ़ पीएससी में एक बार फिर से अच्छे दिन लौट सकते हैं, क्योंकि छत्तीसगढ़ में पीएससी 2017 के पैटर्न में बदलाव होने की खबर सामने आ रही है। छात्रों के जबरदस्त दबाव के चलते पीएससी ने सी सेट को केवल क्वालिफाइंग एग्जाम के तौर पर लेने की रजामंदी दे दी है और अब गेंद सरकार के पाले में है, तो ऐसा माना जा रहा है कि सरकार भी इसके लिए तैयार हो जाएगी। पिछले कुछ समय से आर्ट्स विषय वाले अभ्यर्थियों की तरफ से सी-सेट को लेकर पीएससी पर जबरदस्त दबाव बनाया जा रहा था, क्योंकि जब से सी-सेट CG PSC में लागू हुआ है, साइंस और मैथ्स ग्रुप के परीक्षार्थियों को अप्रत्याशित लाभ मिला है और इसके चलते पीएससी क्वालिफाइंग करने वाले परीक्षार्थियों में अधिकांश साइंस और मैथ्स के स्टूडेंट ही होते हैं। दरअसल सी-सेट लागू होने के बाद एक पेपर सी-सेट के नाम से आयोजित हो जाने लगा, जिसमें प्रशासनिक कार्यों में काम करने वाले संचार कौशल, इंटरपर्सनल स्किल, तर्कशक्ति, मैथ्स, हिंदी और छत्तीसगढ़ी जैसे भाषा विषयों के पेपर होने लगे और इसी पेपर में साइंस और मैथ्स स्टूडेंट बाजी मार लेते थे। अब एक बार फिर पीएससी परीक्षा पद्धति में परिवर्तन करने जा रही है और यदि ऐसा होता है तो सी-सेट केवल क्वालिफाइंग एग्जाम बनकर रह जाएगा और उसके मार्क्स रिजल्ट में नहीं जुड़ेंगे। पीएससी की तरफ से सी-सेट को लेकर एक नया प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा गया है और सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से इसे कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद नियमावली में फेरबदल हो जाएगा। वहीं इस विषय में परीक्षार्थियों का कहना है कि वो कई वर्षों से पीएससी की तैयारी करते आ रहे हैं। पुराने परीक्षार्थियों को सी-सेट ने छत्तीसगढ़ पीएससी से बाहर का रास्ता दिखा दिया और अब उम्र सीमा के अंतिम पड़ाव पर आकर यदि एक बार फिर से उन्हें ये मौका मिलता है तो उनके जीवन के लिए ये बहुत ही बेहतर अवसर साबित हो सकता है। हालांकि मुख्य परीक्षा में मैथ्स और साइंस को मिलाकर एक करने की मांग पर अभी भी फैसला नहीं हुआ है। या यह भी गौर करने वाली बात है कि सी-सेट में बदलाव पूरे देश में हो चुका है, लेकिन छत्तीसगढ़ में अभी भी इसमें बदलाव नहीं हुआ है और इसलिए माना जा रहा है कि इस बार छत्तीसगढ़ में भी इस पैटर्न को लेकर बदलाव हो जाएगा।
For more information, log on to www.glibs.in.